हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब देखो आज मैं आपके साथ एक ऐसे टोपिक पर डिस्क्रस करने जा रहा हूँ देखो सबसे पहले मैं बता दू आपको ये न्यूज साहिद आप तक पहुंच चुकी होगी ठीक है मैं थोड़ा सा लेट हो गया और लेट होने का कारण ये था मैं इसको नाइट में इसके उपर वीडियो बना सकता था लेकिन मैं थोड़ा सा लेट इस वज़े से हो गया क्योंकि मैं इसके उपर थोड़ा सा अपने और भी जो साती हैं अपने जो भी और कंडिडेट है जो इसके बाद बहुत अच्छे से जानते हैं उनसे मैं बात वगरा किया और उसके बाद मैं एक conclusion निकला ठीक है तो सबसे पहले मैं बता दू आपको देखो आज का हमारा ये topic है जैसे आप थमनली पर दिखावा है आपको कि क्या paper जोन में हो सकता है ठीक है हम इसके उपर आप इसको पढ़ सकते हो वैसे ये notification है जो DSSB का जो PGT का exam है उससे related है ठीक है और DSSB ने DSSB ने decide किया है इस notification के द्वारा 6 मई 2021 को कि भाई जो paper है PGT का वो 8, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, June 2021 को होने वाला है ठीक है और इसमें इन्होंने एक बात और बोल दी कि भाई साब जो paper है आपका वो सारक सारक कैसे होगा online mode में आपका paper होने वाला है अब मैं आपको इसके बार बे पूरी की पूरी complete जानकारी दो हूँ उससे पहले मेरी आपसे एक request है कि यदिया इंडिया की किसी भी state से निकलने वाले कोई भी teacher की vacancy चाए वो PGT हो चाए TGT हो चाए PRT हो चाए lecturer की हो चाए college lecturer की हो चाए PhD में admission से related हो ठीक है केवल आप teacher की vacancy से बिलकुल 100% recently update रहना चाते हो तो एक बार channel को आप subscribe कर ले ठीक है क्योंकि हमारा यहाँ पर focus है only teachers के उपर ठीक है तो हम यहाँ पर आपके साथ ये बात करने वाले हैं उससे पहले मैं आपको बता दूँ देखो आपका जो ये paper है online होगा computer based online paper होगा आपक इसमें 8-6-2021 को paper होने वाला है किस-किस का geography का और economics का फिर 11 तारिक को paper होगा computer science का और math का उसके बाद 12 तारिक को paper होगा physical education का उसके बाद 15 को होगा history और हिंदी का उसके बाद 16 को होगा हिंदी का 17 को होगा history और political science का 18 को होगा commerce social science sociology और sociology का और गुनिस को होगा physics का और 20 को होगा English का देखो यहाँ पर एक अलग बात है यहाँ पर feel और mail लिखा हो है mail का paper एक साथ होगा feel का paper female का paper एक साथ होगा जो आप आसानी से यहाँ पर पढ़ सकते हो बिल्कुल आपका क्या subject अब मैं आपके साथ बात करने वाला हूं एक अधर topic पर बीच में यदि आपका subject जोग्रोफी है क्या है आपका subject जोग्रोफी है और आप जोग्रोफी की एक बहुत स्यांदार तरीके से तैयारी करना चाहते हो आप चाहते हो कि जोग्रोफी में हमारा यहाँ पर इसी वैकन content चाहते हो हर topic के objective question चाहते हो तो हमारा batch जोइन कर सकते हो हमने इसके लिए batch start किया है जिसमें हम आपको बहुत सार शांदार वाला content प्रोवाइड करवाएंगे और हमारा जो एक content वो बहुत selected content रहेगा आपके लिए दूसरी बात मैं बताऊं हमारा अब भी फिलाल में target का है जून का ही है कि भाई ये paper जून में होगा 8 जून को ही होगा ये target लेकर हम पढ़ाएंगे लेकिन इसी target में हमारा एक target और जुडा हुआ है कि हो सकता है ये paper postpone हो जाए क्योंकि थोड़ा सा कम chance लग रहे है जून में इस paper का होना क्योंकि present time is बहुत critical condition चल रहे हैं इंडिया तो हम दोनों तरीके से इस सलेबस को complete करवाने कोशिज करें ही सबसे पहले हमारा target है जो जून में paper हो कि 8 जून 2021 को paper होता है उसे साब से हम तयारी करें यदि आज हमारा score जो ग्रोफ में 60% हो रहा है तो 30 दिन में हम इस तरीके से पढ़ें ऐसा content पढ़ें कि ये score हमारा 80% प पहुंच है जदि किसी candidate का score अब 50% हो रहा है उसका score है जो भड़कर 75% पहुंच है हम इस तरीके से यहाँ पर आपको पढ़ाने वाले हैं तो यदि आप जो ग्रोफी का बहुत स्यांदार वाला content चाहते हो बहुत गजब तरीके से तयारी चाहते हो और अपना selection लेना चाहत हो तो आप हमारा batch join कर सकते हो जो ग्रोफी का 7891350470 78 एकराण में 350470 यह मेरे वाट्चप नमबर है complete syllabus प्रोवाइड करवाए जाएगा PDF और वीडियो दोनों तरीके से प्रोवाइड करवाए जाएगा हर टोपिक के objective question प्रोवाइड करवाए जाएगे बहुत से अंदर वा टोपिक के उपर वो टोपिक है fees कि सर इसकी fee कितने ही रहेगी तो देखो यदि आप बैच लेते हो तो fee only 500 रूपए ठीक है 500 रूपए में complete जोगरोफी का syllabus प्रोवाइड करवाए जाएगा बहुत स्यांदार तरीके वाला ठीक है तो आप बैच ले सकते हो यदि आप बैच यदि आप बैच 9 मई से पहले पहले लेते हो कबसे 9 मई से पहले पहले लेते हो तो यह charge है only 400 रूपए 9 मई से पहले पहले बैच लेते हो तो charge only 400 रूपए 9 मही के बाद बैते हो charge only 500 रूपए रहेगा complete syllabus प्रोवाइड करवाए जाएगा यह मेरे contact number है अब हम मैं टोपिक के पर बात करते हैं क्या paper होगा देखो अब भी तो हमें target के लेना है कि paper 8 June को होगा हमें ये नहीं सोचना कि paper नहीं होगा लेकिन हमें target लेना है कि paper 8 June को होगा और उसी target के according हमें तयारी करनी है लेकिन मैं थोड़ा सा बता दू परजेंट टाइम में COVID-19 की वज़े से बहुत critical condition च situation चल रही है तो हो सकता है ये paper आगे postpone हो जाए पूरे पूरे चांस है 99% चांस है कि paper आगे postpone होगा लेकिन हम मानके चल रहे है क्या क्योंकि exam date यहां पर fix की जा चुकी है और हमें बहुत जबर्दस तरीके से पढ़ना है हमें overall सरक्षा लेना है इसलिए हमें क्या target लेना है कि paper भाई साब 8 जून से ही start है इसलिए हमें 8 जून का target लेकर बहुत जबर्दस तरीके से पढ़ाई करनी है ठीक है तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी मेरे प्यारे साथियों को चैनल पर नई हो तो एक पार चैनल को जरूर सब्सक्राब कर लो और जोग रोफी का बैस जोइन कर सकते हो ठीक है बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए thanks bye मेरे प्यारे साथियों